अहां मिलन समारोक आयोजन किया गया था भानू परताब जी और रूपा जी जो जिला परिशत के सदस्य हैं उन्होंने सदस्यता ग्रहन की है निश्चित रूप से जिस तरह से धनबाद जिला कॉंग्रेस कमीटी बर्चर के काम कर रही है और लागातार लोगों के बीच में र राहुल गांदी जी ने कन्या कुमारी से लेकर कास्मीर तक की और जो उन्होंने कहा कि नफरत के बाजार में महबत की दुकान खोल ली है उस बात से प्रवावी ठोकर के लागातार पूरे देश में सिर्फ धनबाद में ही नहीं पूरे देश में लोग कॉंग्रेस की सदस् कि आने वाला समय कॉंग्रेस का है जैसा कि आपने देखा भानु पृताब जी ने कहा कि कॉंग्रेस ने बहुत कुछ दिया है तो मैं यह कह सकता हूं कि कांग्रेस नहीं देश दिया है और देश बचाने की जिम्मेदारी हम सभी की है इसलिए हम लोग सब लोग साथ मिल करके आगे बनने का काम करें आपका नेता कौम होगा इंडिया के नेता क्या ने अंत्रे में जहां आप खड़े हैं वहां एक सिंगल विदायक करा रहे हैं नहीं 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 मेरी बात इस बात को पहले ही मैंने मंद से कह दिया है कि जंसुनवाई जो हुई है वो और अच्छे से होनी चाहिए अगली बार से इस बात का पूरा ख्याल रखा जाएगा और जहां तक विधायक और अन्य नेताओं की बात होगी तो निश्यत रूप से सभी लोगों का अपना अपना इंगेजमेंट होता है जब मैं स्वैम आया हूँ समझे पूरी प्रदेश कांग्रेश कमीटी आई है सारे विधायक आए हैं मंत्री आए हैं और हमारे पूर मंत्री जो यहां के धनबाद के अभिवावक हैं मनान मलिक साहब वो लागातार रहे हैं पुरुजिला ध्यक्ष बरदेंदर वावू हैं और हम समझते हैं सभी लोगों का सभी कार्जकम में आना संभव नहीं हो पाता है इसले बहुत उसको यह आज बहुत बड़ा दिन है नए लोग जोईन कर रहे हैं उसका बढ़िया से लिखिये और ये लोगों को बताईए कि कांग्रेस मजबूत हो रही है देखे ये तो जो भारती जनता पार्टी एजेंडा चलाती है उसके उसका सिकार आप लोगों को नहीं होना है अरे बड़ा कौन छोटा कौन जब भाई हो गया भाई तो सब भाई है आपका डेता तो मोगा है देखे कांग्रेस जो सीट पर लड़ेगी वो सीट की चर्चा मीडिया में नहीं होगी सड़कों पर नहीं होगी जो भी फीट बैक देना था हम लोगों ने अपने आलाकमान को दे दिया है और जब इंडिया की बैठक आने वाले दिनों में होगी स अभी दलों के जो सिर्ष नित्रूत वो बने हैं वो सब लोग मिल बैठ करके हम लोग निर्ने लेंगे यहां कोई छोटा नहीं कोई बड़ा नहीं हमने कहा है कि संगठन मजबूत होगा तो गड़बंधन मजबूत होगा और संगठन को मजबूत करने में हम लगे हुए हैं ताकि गड़वन्दन में भी किसी साथी का कोई उमिद्वार होगा तो उसको पूरी मजबूती के साथ मदद करते। जनता का प्यार उमर करके आदर्निय राहूल गांधी जी को मिल रहा है वो आने वाले समय में आप सभी को पता चल जाए है। अम्मा कहिए, माई कहिए, मम्मी कहिए, अम्मी कहिए बात बराबर है उसी तरह भारत और इंडिया की बात बराबर है। कि पूछने की बात नहीं है, अब कहां कहां बदलेंगे रिजर्ब बैंक ओफ इंडिया, इसका मतलब क्या है कि 100 और 500 के नोट भी खतम हो जाएंगे, 10 रुपय का नोट भी नहीं रहेगा। लोगों में डर पैदा करके, कहीं न कहीं, चुनाओं को प्रभावित करने का कोशिस किया जा रहा है, चाहे वो द्रोगपती हो, चाहे देश के जो बड़े-बड़े संस्थान हो, सब लोग चिंतित हैं, यह हो क्या रहा है? वन नेशन, वन इलेक्शन के बारे में इतना ही कहूंगा कि जो सदसे हैं, वन लाइफ और थ्री वाइफ आले लोग हैं, तो अब वो लोग को निर्णन लेने दिजिए, हरी सालवे जी हैं, यह सब तो देखे, आडानी जी ने क्या गरबड़ी की है, उससे ध्यान भटकाने के लिए इस तरह की बाते की जाती है, किस तरह से गरबड़ पुरे देश मों हो रहा है, सीए जी ने जो रिपोर्ट भी है, उस पर चर्चा नहीं हो, मनीपूर में जो बहनों की इजत लूटी गई है, उस पर चर्चा नहीं हो, इस तरह की बाते की जाती है, शिकारी आएग कि जो हुआ है उस मंडपम में जितना तीन हजार कर रुपे खर्च किये गए वो भी पूरी तरह से बैह गया है समझिए तो पहले उसका मुल्यांगन कर लेने दीजिए और बाते बहुत हुई है और जो वाइडें साब ने कहा है कि आप लोगों की स्वतंतरता के संदर में उस को 14 तारी को बहुत जल्दी बाजी थी कि 15 अगास्त को जब मुख्य मंतरी को जंडा फैराना तो उस अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले